Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. यूक्रेन के युद्धग्रस्त इलाकों में फंसे नागरिकों को निकालने के लिए सुरक्षित गलियारे नहीं मिल पाने से मानवीय संकट गहराता जा रहा है। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने इसके लिए अब अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस से मदद मांगी है। संयुक्त राष्ट्र और दूसरे देशों से वे पहले ही गुहार लगा रहे हैं कि सुरक्षित गलियारे बनाने और युद्ध विराम के लिए रूस पर दबाव बनाया जाए, पर रूस किसी की सुन कहाँ रहा है, बल्कि वह हमले और तेज करता जा रहा है ताकि यूक्रेन का मनोबल टूट जाए और वह हथियार डाल दे। हालाँकि यूक्रेन की सेना पूरी ताकत से रूसी हमलों का जवाब दे रही है, लेकिन रूसी मिसाइलों और बमों के सामने वह कितने दिन टिक पाएगी, यह बड़ा सवाल है। रूसी हमलों से राजधानी कीव सहित कई प्रमुख शहर खंडहरों में तब्दील हो गए हैं। रूसी बम वर्षक और टैंक नागरिक ठिकानों को भी निशाना बनाने से नहीं चूक रहे। इससे समस्या और विकट हो गई है। युद्ध के दौरान मानवीय हालात कितने गंभीर हो जाते हैं, यूक्रेन के तबाह हो रहे शहरों से आने वाली दर्दनाक तस्वीरों से इसका पता चल रहा है। लोगों के पास खाना और पानी तक नहीं बचा है। कड़ाके की ठंड में लोग खुले में पड़े हैं, बंकरों में भी सुरक्षित नहीं हैं। हर कोई इसी खौफ में जी रहा है कि कहीं अब बम या मिसाइल उस पर ही न गिर जाए। गौरतलब है कि युद्धग्रस्त इलाकों से नागरिकों को निकालने के लिए सुरक्षित गलियारे बनाने को लेकर रूस और यूक्रेन के बीच दो बार बात हो चुकी है। इनमें इस बात पर सहमति बनने की खबरें आई थीं कि रूस कुछ घंटे के लिए हमले रोक देगा, लेकिन पीड़ा की बात यह कि रूस ने मानवीयता नहीं दिखाई और संघर्ष विराम तोड़ते हुए हमले जारी रखे हुए है।
पिछले तेरह दिनों में 20 लाख से ज़्यादा लोग यूक्रेन छोड़ चुके हैं, पर अभी भी लाखों लोग फंसे हैं। ऐसे में इन लोगों को बचाना सिर्फ़ यूक्रेन की नहीं, बल्कि रूस सहित सभी देशों की भी नैतिक ज़िम्मेदारी बनती है। भारत सहित कई देशों ने युद्ध रोकने और बात करने की अपील की है। तुर्की और पाकिस्तान जैसे देश मध्यस्थता के लिए भी आगे आए हैं, लेकिन विडंबना यह है कि रूस युद्ध के पागलपन में सब कुछ भूल बैठा है। वरना क्या कारण है कि उसने अभी तक सुरक्षित गलियारे बनाने को लेकर कोई गंभीरता नहीं दिखाई, बल्कि यूक्रेन पर नागरिकों को ढाल बनाने के आरोप लगा रहा है। बार बार ऐसी खबरें तो आती हैं कि रूस संघर्ष विराम के लिए राज़ी हो गया है, लेकिन अगले ही क्षण वह इसका उल्लंघन कर अपनी मंशा ज़ाहिर कर दे रहा है। यूक्रेन के कुछ युद्धग्रस्त क्षेत्रों में अभी भी कई भारतीय फंसे हैं। भारत ने सुरक्षित गलियारे का मुद्दा संयुक्त राष्ट्र में भी उठाया और मांग की कि जल्द ही लोगों को निकालने का काम शुरू हो। भारत की चिंता इसलिए भी बढ़ती जा रही है कि अब जिन शहरों में भारतीय नागरिक रह गए हैं, वहाँ रूस के ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। रूस इस वक्त बेहद आक्रामक मुद्रा में है। उसके रुख से साफ़ हो चला है कि उसे लोगों की जान की परवाह नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के मुताबिक नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित होनी चाहिए। यह अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का कर्तव्य है। अगर बेगुनाह लोग हमलों में इसीलिए मारे जाते रहे कि उनके लिए सुरक्षित गलियारे नहीं बनने दिए गए तो 21वीं सदी की दुनिया पर इससे बड़ा कलंक और क्या होगा। यह राहत की एक बड़ी खबर है कि यूक्रेन के घमासान वाले शहर सूमी में फंसे करीब 700 भारतीय छात्रों को सुरक्षित निकालने में सफलता मिली। यह सफलता इसलिए उल्लेखनीय है क्योंकि कभी रूस तो कभी यूक्रेन युद्ध विराम के लिए बनी सहमति का उल्लंघन कर रहे थे। इससे सूमी में फंसे भारतीय छात्रों की मुसीबत बढ़ रही थी। उन्हें संकट से बचाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को न केवल यूक्रेन और रूस के राष्ट्रपति से बात करनी पड़ी, बल्कि संयुक्त राष्ट्र में भारतीय प्रतिनिधि को इन दोनों देशों के रवैये पर आपत्ति भी जतानी पड़ी। रूस पर यूक्रेन के हमले के बाद वहाँ फंसे भारतीयों को सुरक्षित बचाकर लाना एक बड़ी चुनौती थी, क्योंकि शुरुआती दिनों में कोई देश युद्ध विराम के लिए तैयार नहीं था और यदि कभी वे तैयार भी होते तो उसके प्रति गंभीरता नहीं दिखा रहे थे। ऐसे हालात में सत्रह हज़ार से अधिक भारतीयों को सुरक्षित निकाल कर लाना एक बड़ा काम है। इस काम को किस तरह सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई, इसे, इससे समझा जा सकता है कि इसके लिए न केवल चार केंद्रीय मंत्रियों को यूक्रेन के पड़ोसी देशों में भेजा गया, बल्कि भारतीय वायुसेना की भी सेवाएँ ली गईं। भारत ने एक बार फिर यह साबित किया कि वह युद्ध अथवा अन्य किसी आपदा में फंसे अपने नागरिकों को निकालने में कोई कसर नहीं रखता। ऑपरेशन गंगा के तहत यूक्रेन में भी उसने यही किया और वह भी तब जब कई देशों ने अपने लोगों को वहाँ से निकालने के मामले में हाथ खड़े कर दिए थे। भारत ने कुछ वर्ष पहले ऐसा ही काम यमन में ऑपरेशन राहत के तहत किया था। तब तो उसने बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका के अलावा अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी, कनाडा समेत दो दर्जन देशों के नागरिकों को भी वहाँ से निकाला था। ऐसे अभियान न केवल भारत की बढ़ती क्षमता को रेखांकित करते हैं, बल्कि दुनिया को यह संदेश भी देते हैं कि वह एक बड़ी और जिम्मेदार शक्ति बन रहा है। चूँकि जिन भी भारतीयों ने यूक्रेन स्थिति, स्थित भारतीय दूतावास से संपर्क किया था, उन सभी को निकाल लिया गया है।
इसलिए उम्मीद की जाती है कि अब वहाँ हमारा कोई नागरिक नहीं फंसा होगा। यदि किसी कारण कोई भारतीय वहाँ रह भी गया होगा तो आशा की जाती है कि उसे भी निकाल लिया जाएगा। यदि यूक्रेन से फंसे भारतीयों को निकालने में सफलता मिली तो भारत की कूटनीतिक सक्रियता के कारण। निस्संदेह भारत की भूमिका यहीं समाप्त नहीं हो जाती। उसे इसके लिए प्रयत्न जारी रखने चाहिए कि यूक्रेन में युद्ध विराम हो और दोनों पक्ष बातचीत के ज़रिए समस्या का समाधान करने के लिए आगे आएँ। स्टॉप।